Mithun Rashi वालों, आप बड़े भाग्यशाली हैं। आज मार्गी शनि आपके जीवन में बड़ा चमत्कार करने वाला है। पिछले कुछ समय से शनि की चाल आपकी कुंडली में उल्टी थी, जिसके कारण आपके जीवन में बहुत परेशानी उत्पन्न हो गया था। नौ ग्रह में सबसे अधिक क्षमता अगर किसी एक ग्रह में है तो वो शनि में है, जो न्याय और कर्म का कारक है। अगर शनि नाराज हो जाए तो आपको परेशान कर देता है। आप कितनी भी मेहनत कर लें, आपके जीवन में सफलता नहीं मिलती, आपके जीवन में सुख नहीं प्राप्त होता। अब शनि आपकी कुंडली में मार्गी होकर गोचर करेंगे। 23 अक्टूबर से 17 जनवरी तक शनि आपकी कुंडली में सीधी चाल से गोचर करेंगे। अष्टम भाव में बैठा शनि, जिसकी दृष्टि आपकी कुंडली के द्वितीय भाव पर है, जो धन स्थान है, धन स्थान पर शनि का गोचर और शनि का आपकी कुंडली में सीधी चाल से गोचर करना आपके जीवन में बड़ी उन्नति लेकर आएगा। आपके जीवन में, आपके कारोबार में बड़ी तरक्की देगा, नौकरी अच्छा चलेगा, आपके जीवन में सुख समृद्धि बढ़ेगा, आपके जीवन में लाभ और तरक्की आपको प्राप्त होगा। आज तीन ग्रहों का प्रभाव देखने को मिलेगा। सूर्य, बुध, चंद्रमा का प्रभाव, राहु की छाया, मंगल और शुक्र की दृष्टि। इंद्र योग में जब आपकी कुंडली के सुख स्थान में बुध और चंद्रमा का गोचर हो रहा होगा, उसी समय मार्गी शनि आपके जीवन में बड़ा चमत्कार करेगा। अब शनि आपकी कुंडली में सीधी चाल से गोचर करेगा, जिसका असर आपके रिलेशनशिप पर पड़ेगा, जिसका असर आपकी नौकरी व्यापार पर पड़ेगा। मार्गी शनि अवस्था में आपके जीवन में बड़े सुख लेकर आता है। शनि जब मार्गी हो जाता है तो आपके जीवन में सुख की बरसात होती है। आप जो भी काम करते हैं उसमें आपको बड़ी सफलता और कामयाबी प्राप्त होता है। जो भी नया करना चाहते हैं उसमें आपको लाभ होता है। आपके जीवन में एक नई शुरुआत देखने को मिलती है। आज का दिन कुछ ऐसा ही है, क्योंकि मार्गी शनि आपके भाग्य सौभाग्य को और भी ज़्यादा मजबूती देगा, आपके जीवन में धन सुख लेकर आएगा, क्योंकि मार्गी शनि राहु को भी प्रभावित करेगा, शुक्र को भी प्रभावित करेगा, बुध को भी प्रभावित करेगा, क्योंकि शुक्र, राहु और बुध शनि के मित्र ग्रह हैं। आज आपकी कुंडली के सुख स्थान में बुध बैठा है, आपकी कुंडली के पंचम भाव में शुक्र का गोचर है, लाभ स्थान में राहु का गोचर यानी जीवन में अपार सफलता, कामयाबी और सुख है। मार्गी शनि आपके जीवन में बड़ा चमत्कार करेगा। शनि के प्रभाव से ही आपके जीवन में खुशी प्राप्त होगा। शनि के प्रभाव से ही आप धन कमाएंगे। शनि के प्रभाव से ही आपके जीवन में सुख समृद्धि बढ़ेगी और शनि के प्रभाव से ही भाग्य का सितारा चमकेगा। ये जो समय है, आप ज़्यादा धन कमाएंगे। शुक्र के प्रभाव में धन अर्जित करने में सफलता प्राप्त होगा, जबकि बुध के प्रभाव में आपके जीवन में बड़ी तरक्की होगी। वहीं राहु आपके जीवन में अचानक लाभ का योग बनाएगा। आज आपकी बहुत सारी परेशानी खत्म होने वाली है, क्योंकि आपकी कुंडली में इस समय ग्रहों का दशा बड़ा शुभ है। 23 अक्टूबर से 17 जनवरी के बीच आपके जीवन में बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा, क्योंकि शनि मेहनत का परिणाम देता है। शनि पूर्व जन्म का फल प्रदान करता है। शनि जो आपके जीवन में लाभ और सुख लेकर आता है, आपके जीवन में तरक्की, सौभाग्य का योग बनाता है। मार्गी शनि आपके लिए बड़ा चमत्कारिक होगा, यानी आने वाला समय 17 जनवरी तक आपके जीवन में बड़े लाभ, सुख की प्राप्ति होगी, क्योंकि आपकी कुंडली के अष्टम भाव में शनि का गोचर है और शनि की दृष्टि आपकी कुंडली के धन स्थान में है। वहीं पंचम भाव में बैठा शुक्र की दृष्टि आपकी कुंडली के लाभ स्थान पर है। साथ ही साथ आपकी कुंडली के सुख स्थान में जो बुध का गोचर है, उसकी दृष्टि आपकी कुंडली के कर्म स्थान में है। यानी आज दिन आपके लिए समृद्धि, सुख, लाभ लेकर आया है। आपके जीवन की बहुत सारी प्रॉब्लम जिसका सॉल्यूशन आपको 17 जनवरी तक प्राप्त हो जाएगा। आपके लिए समय बड़ा अच्छा है जो आपकी किस्मत को चमकाएगा। आज 23 अक्टूबर रविवार का दिन, कार्तिक माह कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि, इंद्र योग, उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र दो बजकर चौदह मिनट, सूर्य और बुध का प्रभाव। उसके बाद हस्त नक्षत्र में चंद्रमा और बुध का प्रभाव। आज चंद्रमा की स्थिति आपकी कुंडली में अच्छी है, क्योंकि चंद्रमा आपकी कुंडली के सुख स्थान में बुध के साथ गोचर कर रहा है। शनि का सीधी चाल में गोचर करना आपके जीवन को बहुत प्रभावित कर रहा है। आप कर्म योगी हैं, अपने कर्म से भाग्य को चमका सकते हैं, अपने कर्म से धन सुख सफलता पा सकते हैं। आज मार्गी शनि आपके जीवन में बड़े चमत्कार का योग बनाएगा, आपकी किस्मत को चमकाएगा, लाभ तरक्की सौभाग्य सुख देगा।
आज का राहु काल चार बजकर उन्नीस मिनट से पाँच बजकर चौवालीस मिनट। राहु काल के दौरान किसी भी शुभ काम का श्री गणेश ना करें। पश्चिम दिशा की तरफ से दिन की शुरुआत ना करें। आपके लिए लकी कलर रेड होगा, लकी नंबर फाइव होगा। तो आज मार्गी शनि आपके जीवन में बड़ा चमत्कार करेगा, शुभ समाचार देगा, सुख को बढ़ाएगा, संपत्ति उन्नति होगी और आपके जीवन में बड़ी सफलता और कामयाबी की प्राप्ति होगी। हनुमान जी का दर्शन करें, हनुमान जी की पूजा करें। तेईस अक्टूबर से सत्रह जनवरी आप बड़े भाग्यशाली होंगे।